Hey guys, आज हम compare करने जा रहे हैं Poco X2 vs Realme X55G के साथ तो आपको साथ पता होगा कि Realme X55G पहले ही चाने में launch हो चुका है और हाली में Poco X2 इंडिया में launch हुआ है तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कौन सा फोन सबसे बेस्ट है प्राइस रेंज को देखते हुए और स्पेक्स को देखते हुए तो सबसे पहले इन दोनों फोन्स का डिस्प्ले को compare करें तो Poco X2 में आपको मिलता है 6.6 इंच का Full HD Plus IPS LCD डिस्प्ले और साथ में इस फोन के फ्रेंट में आपको dual punch hole भी देखने को मिल जाएगा लेकिन इस फोन का जो targeted main feature है वो है इसका 120Hz का refresh rate जी हाँ इस price range में आपको कोई भी ऐसा फोन में देखने को नहीं मिलेगा ये फीचर जो बहुत ही अच्छा और smooth experience दे देता है अपने फोन में और साथ में इस फोन में आपको Gorilla Glass 5 का protection मिल जाएगा front और back दोनों तरब और Realme X55G के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको 6.5 इंच का full HD plus IPS LCD display मिल जाएगा और इस फोन में भी आपको same वही front में dual punch hole देखने को मिल जाएगा लेकिन जब main difference है वो है Poco X2 में आपको right side में dual punch hole देखने को मिलता है और Realme X55G में आपको Hertz का difference rate देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको front और back दोनों तरब Gorilla Glass 5 का protection भी मिल जाता है तो देखिए यहाँ पर इन दोनों फोन्स में display में कोई भी major difference देखने को नहीं मिलेगा आपको normally हर एक specs same देखने को मिल जाते हैं तो इसको हम equally रहने देते हैं और अब हम compare करेंगे इन दोनों phones के processor को तो POCO X2 में आपको मिलता है Snapdragon 730G का processor जो 4G को support करता है और यह जो processor है यह आता है 8 nanometer architecture के साथ और यहाँ पर इस phone के GPU की बात करें तो इसमें आपको Adreno 618 का GPU भी देखने को मिल जाता है और अब हम बात करेंगे Realme X50 5G के बारे में तो इस phone में आपको मलता है Snapdragon 765G का octa-core processor जो 5G को support करता है जी हाँ दोस्तों यह processor in-build 5G को support करता है और यह जो processor है यह आता है 7 nanometer architecture के साथ और इस phone के GPU की बात करें तो यहाँ पर आपको Adreno 620 का GPU भी देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर on paper आपको बहुत ही जादा huge difference देखने को मिल जाएगा processor में क्योंकि Realme X50 5G को in-build support करता है साथ में बहुत ही जादा powerful processor है अगर आप Snapdragon 730G के साथ compare करते हैं तो सो आप इसे battery efficient processor भी बोल सकते हैं और इस phone का जो graphical performance है बहुत ही अच्छा मिल जाएगा in compare to Snapdragon 730G सो यहाँ पर Realme X55G processor के लिए no doubt जीत जाता है और अब हम बात करेंगे इन दोनों phones के RAM और storage के बारे में तो Poco X2 का जो base variant है यह आपको देखने को मलता है 6GB RAM और 64GB internal storage के साथ और इसमें आपको UFS 2.1 का support भी देखने को मिल जाता है और यहाँ Realme X55G के बारे में बात करें तो इसमें base variant आपको मिलता है 8GB RAM और 128GB internal storage के साथ और इसमें भी आपको UFS 2.1 का support देखने को मिल जाएगा सो यहाँ पर basically देखा जाए तो on paper आपको पता चल रहा होगा कि जो base variant का टकर है वो Realme X55G जीत जाता है क्योंकि यहाँ पर आपको पहले से 8GB का RAM और 128GB का internal storage base variant में देखने को मिल जाएगा और अब हम compare करेंगे इन दोनों phones के cameras के बारे में तो Poco X2 में और Realme X55G में दोनों ही phones में आपको पीछे quad camera setup मिल जाएगा जी हाँ, 4 camera आपको पीछे देखने को मिल जाएगा जिसमें से Poco X2 में आपको primary sensor मिलता है 64MP का जो आता है Sony IMX686 sensor के साथ second camera आपको मिलता है 8MP का wide angle lens के साथ third camera आपको मिलेगा 2MP का depth sensor और fourth में आपको 2MP का macro lens भी मिल जाता है और यहाँ पर बात करें Realme X55G के बारे में तो यहाँ पर आपको primary sensor मिलता है 64MP का Samsung GW1 sensor के साथ और second camera आपको यहाँ मिलेगा 12MP का telephoto lens third में आपको मिलेगा 8MP का wide angle lens और fourth और last में आपको मिलेगा 2MP का macro lens तो देखें यहाँ पर अगर overall camera quality की बात करें या फिर image या फिर video quality की बात करें तो आपको पता होगा कि 64MP का Sony IMX686 sensor है POCO X2 में यह बहुत ही बढ़िया आपको quality दे देता है मतलब अगर video quality की बात करें या फिर sharpness आपको POCO X2 में बहुत ही बढ़िया मिल जाएगा और बाकि जितने भी specs से आप अपने अनुसा चूज कर सकते हैं आपको telephoto lens चाहिए या फिर depth sensor चाहिए यह आपके ओपर depend करता है लेकिन अगर आप मेरा opinion चाहते है तो मेरे हिसाब से POCO X2 में आपको better quality मिल जाएगा cameras में और इन दोनों phones के front camera की बात करें तो POCO X2 और Realme X55G इन दोने ही phones में आपको front में dual front selfie camera मिल जाएगा तो यहाँ पर POCO X2 में आपको मिलता है 20MP का primary lens second camera को मिलेगा 2MP का depth sensor और यहाँ पर Realme X55G में आपको मिलता है 16MP का primary lens और second में आपको मिलेगा 8MP का wide angle lens तो यहाँ पर भी फिर से आपके उपर depend कर रहा है कि आपको wide angle lens अच्छा लगता है या फिर dip sensor अच्छा लगता है और अब हम compare करेंगे इन दोने phones के batteries को तो POCO X2 में आपको मिलता है 4500 damage का battery साथ में 27W का fast charging का support भी मिलेगा और यहाँ पर Realme X55G में आपको मिलता है 4200 damage का battery साथ में 30W का work 4.0 fast charging का support भी मिलेगा तो देखें यहाँ पर जो battery backup है वो थोड़ा सा better आपको POCO X2 में मिल जाएगा और यहाँ पर अगर हम fast charging की बात करें तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा मैंने कुछ दिनों से बहुत सरे reviews देखा है तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको POCO X2 में जादा अच्छा fast charging देखने को मिल जाएगा in compare to Realme X55G इसमें भी POCO X2 जित जाता है battery backup के वोई से और fast charging के वोई से तो अब हम बात करेंगे इन दोनों phones के pricing तो यहाँ पर POCO X2 जैसे आपको पता होगा इसका जो best variant है 6GB RAM और 64GB internal storage बला यह पहले ही इंडिया में launch हो चुका है और इसका price आपको इंडिया में 15,999 रुपीज में मिल जाता है या नहीं कि 16,000 रुपीज में आपको यह phone देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर बात करें Realme X55G के बारे में तो हम जब यह वीडियो बना रहे है इस बक तो यह phone इंडिया में launch नहीं किया है लेकिन हम एक approx value बोल सकता है कि यह साइध किस price range में launch हो सकता है तो जैसे आपको पता होगा इसका जो best variant है 8GB RAM और 128GB internal storage वाला यह आपको चाइन में देखने को मिलता है 26 या फिर 27,000 के आप सपास यह इंडिया में आपको देखने को मिल जाएगा तो इसका price आपको थोड़ा सा high जरू लगेगा क्योंकि यहाँ पर आपको अच्छा processor मिलता है साथ में 5G का support मिलेगा 8GB का RAM variant और 128GB internal storage मिल रहा है तो यहाँ पर कुछ कुछ ऐसे चीज़े हैं जो आपको थोड़ा सा better मिल जाएगा Poco X2 के तुल्ला में तो इसलिए इसका price भी थोड़ा सा ज्यादा है तो देखते हैं यह किस price रिज में launch करता है इंडिया में तब हम आपको एकदम accurately बोल देंगे कि कौन सा phone आपके लिए best होगा लेकिन अभी के लिए Poco X2 सबसे best option है आपके लिए अगर आप कोई नया smartphone लेना चाहते है 20,000 के नीचे तो मेरा बस यही opinion था कि Poco X2 आपके लिए सबसे best option है तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि कौन सा phone सबसे best है आप नीचे मुझे comment करके जरूर बताइए और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो आप मेरे चैनल को subscribe करके मुझे support कर सकते हैं तो दोस्तों मिलते हैं अलगले वीडियो में तोस्तों मिलते हैं